ज़ॉम्बीज़ हमारे पॉपुलर कल्चर के हॉरर सीन्स के प्रमुख किरदार बन गए हैं। ज़ॉम्बीज़ एक ऐसा खतरनाक कैरेक्टर है जिसे खासतौर पर हम हॉलीवुड मूवीज़ में देखते हैं और इसके बारे में बहुत सी रोचक जानकारी किताबों में भी पढ़ते रहते हैं। एक ऐसा कैरेक्टर जिसे कब्र से निकली जिंदा लाश की तरह दिखाया जाता है, जो दिखने में तो मनुष्य की तरह ही होता है पर उसकी बॉडी लैंग्वेज उसे ज़ॉम्बी बनाती है, जिसके शरीर से खून टपक रहा होता है, जो कि इंसानों पर हमला करने के लिए उनके आसपास आने की निरंतर कोशिश करते हैं और वो जिसे भी अपने दांतों से छुएंगे वो ज़ॉम्बी बन जाएगा। और ऐसा चलते चलते उनकी एक अच्छी फौज तैयार हो जाती है। और आज की दुनिया में किसी के सामने भी zombie word use किया जाए तो उसके सामने एक खतरनाक लाश की तस्वीर आती है। लेकिन एक समझदार इंसान यह बात ठीक तरह से जानता है कि यह एक फालतू कैरेक्टर है। लेकिन आप इनकी वास्तविकता के बारे में कितना जानते हैं और क्या सोचते हो कि ज़ॉम्बीज़ की शुरुआत कहाँ से हुई होगी? दोस्तों, यह कैरेक्टर दिखने में कितना ही फालतू दिखे, लेकिन यह एक असली इंसान की कहानी है। और ऐसा एक ज़ॉम्बी नाम का इंसान हमारी दुनिया में हुआ करता था और शायद उसी से प्रेरित यह ज़ॉम्बीज़ निकल कर आया। तो चलिए दोस्तों, मैं आपको ज़ॉम्बीज़ के फैक्ट्स बताते हुए एक रोचक सी कहानी की ओर लेकर चलता हूँ। ज़ॉम्बीज़ के साथ हमारे समकालीन आकर्षण की कहानी शुरू होती है हैती में अफ्रीका के गुलामों से हॉलीवुड तक और अब शायद बॉलीवुड भी। वैसे तो ज़ॉम्बी शब्द सबसे पहले मूल रूप से ज़ॉम्बी ही लिखा गया और सबसे पहली बार लिखित रूप से अंग्रेजी कवि रॉबर्ट साउदी ने सन 1800 के दशक में अपने ब्राज़ील के इतिहास में इसका उल्लेख किया था। और मेरियम वेबस्टर डिक्शनरी के अनुसार यह शब्द लुइसियाना क्रियोल या हैतियान क्रियोल शब्द जोनबी से आया है और यह किमडुनु शब्द निजुम्बे के समान है, जिसका अर्थ है घोस्ट यानी कि भूत। यह ज़ॉम्बी शब्द ब्राज़ील की लोक कथाओं के महान इंसान की ओर संकेत करता है और पूरे यूरोप में ऐसी मानना थी कि जो भूतों से भी ज़्यादा खतरनाक थे। ये इंसान कोई और नहीं बल्कि ब्राज़ील के इलाके में पैदा होने वाला एक मुस्लिम लीडर था। एक ऐसा लीडर जिसे पूरी दुनिया janza zombie के नाम से जानती है, जिसने काले लोगों के हक के लिए लड़ा और अपना पूरा जीवन अपने और अपनों की हक की लड़ाई में निकाल दिया। तो चलो दोस्तों, जानते हैं कि ये janza zombie कौन था और इसने ऐसे क्या काम किए जिससे यह आज पूरी दुनिया में प्रसिद्ध हो गया। आपने ये तो सुन रखा होगा कि इतिहास में लोगों को गुलाम बनाकर प्रताड़ित किया जाता था, उनकी ज़िंदगी में गुलामी का मुहर लग चुका था, यानी वो हमेशा दूसरों के लिए ही काम किया करते थे और दूसरों के जुल्म सहा करते थे। और जब हम ऐसी बात करते हैं तो ऐसे में काले लोगों का ही नाम आता है, क्योंकि गुलामी का जो दर्द काले लोगों ने सहा है और वो शायद किसी और ने नहीं सहा है। और ख़ासकर अमेरिका की खोज होने के बाद यूरोप के पूरे गोरे लोग वहाँ जाकर इन पर अपना राज चलाते थे और इन पर जुल्म किया करते थे। उनके संसाधनों को छीनकर अपना अधिकार जताना और उन्हें अपने कब्जे में लेकर उनसे काम करवाना और फिर जुल्म करना और फिर उन्हें यूरोप में ले जाकर महंगे दाम में बेच देना, यह तो एक आम सी बात थी। और जब उन्हें जहाज़ों से यूरोप ले जाया जाता था तब तो इतने लंबे सफ़र में आधों की तो मौत भी हो जाया करती थी, क्योंकि उन्हें कई कई दिन तक खाना भी नहीं मिलता था। और फिर यह लोग उनसे बचने के लिए जंगलों में भी भागकर रहने लगे और वहीं छुप छुप कर अपना गुजारा करने लगे। लेकिन धीरे धीरे इनकी तादाद बहुत ज़्यादा बढ़ने लगी और अब इन लोगों को डरने की ज़रूरत भी नहीं थी, बल्कि ये तो और भी ज़्यादा खतरनाक हो गए थे। और इनके डर से यूरोप के लोग ज़्यादा ही सतर्क हो गए थे, क्योंकि इनकी ताकत निरंतर बढ़ते ही जा रही थी। और फिर 17वीं सदी के मध्य में जंगल में रहने वाले एक इंसान के यहाँ एक बच्चा पैदा हुआ जिसका नाम janza zombie रखा गया। और इस ज़ोंबी ने लोगों के हक की लड़ाई लड़ी और ऐसे ऐसे काम किए जिनकी वजह से इसका नाम पूरी दुनिया में हमेशा हमेशा के लिए अमर हो गया। और वह एक मुस्लिम थे, तो यही वजह है कि पूरे ब्राज़ील में उन्होंने गोरे लोगों के शासन के बाद वहाँ मुस्लिम सल्तनत की स्थापना की थी। लेकिन सिर्फ और सिर्फ 40 वर्ष की छोटी सी उम्र में ही एक युद्ध लड़ते लड़ते यह वीर गति को प्राप्त हुए। और इनकी मौत होने के बाद यूरोपीय लोगों ने इनकी लाश के साथ बहुत बुरा सलूक किया और ऐसा हाल किया जिससे काले लोगों में एक बार फिर से उनका डर बैठ जाए और इनको गुलाम बनाना भी बहुत आसान हो जाए। और फिर वहाँ के लोग janza zombie की उसी रूप में पूजा करने लगे और फिर वहाँ से ऐसा माना जाने लगा कि वहाँ एक और ऐसा ही ज़ोंबी फिर से पैदा होगा और गोरे लोगों से उनको हमेशा हमेशा के लिए स्वतंत्र करेगा। और उनका शासनकाल 1680 से 1695 तक माना जाता है। दोस्तों, उस दौर में janza zombie की सल्तनत इतनी ज़्यादा शक्तिशाली हो गई थी और वह इतना ज़्यादा ताकतवर और ख़तरनाक हो गया था कि पूरे यूरोप के लोग उससे डरने लगते थे। और ब्राज़ील में अभी भी उन्हें खूब माना जाता है और वहाँ एक ऐसा त्यौहार भी मनाया जाता है जिस दिन सभी लोग अपने आप को ज़ॉम्बीज़ की तरह सजाते हैं। लेकिन समय बीतता गया और फिर पूरे यूरोप में धीरे धीरे यह अवधारणा एक ऐसे व्यक्ति को बताने के लिए उपयोग होने लगी जिसे एक चुड़ैल या किसी तंत्र के द्वारा हिप्नोटाइज किया गया था या जिसे अपने वश में कर लिया गया हो और जो जीवित होते हुए भी मृत्यु की स्थिति में प्रवेश कर चुका हो। वैसे तो आजकल इस ज़ॉम्बी शब्द का उपयोग हम बहुत ही साधारण रूप से करते हैं, यानी कि रूपक रूप से, मीन्स ऐसे जीव से जो धीरे धीरे चलता है, जिसका अपने शरीर में कोई नियंत्रण नहीं है और वह अपने आसपास कोई दिलचस्पी प्रस्तुत नहीं करता है। लेकिन हर एक कहानी के पीछे एक रोचक दास्तां होती है जिसे जानना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो चलिए दोस्तों, विदा लेते हैं अब और मिलते हैं अगली ऐसे ही मज़ेदार रोचक तथ्य के साथ।